Hello everyone and welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope सब एकदम हेल्दी एंड हैप्पी होंगे। तो आज है सैटरडे और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे टिप्स जिनके ज़रिए आप अपने किचन को नीट एंड क्लीन रख सकते हैं। और अगर आपको ये टिप्स अच्छे लगें तो मुझे ज़रूर बताइएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हर बार खाना बनाने के बाद काउंटर टॉप्स को पहले ड्राई कपड़े से अच्छी तरह से साफ़ कर लेना चाहिए और उसके बाद एक दफ़ा गीला कपड़ा भी इस्तेमाल कर लेना चाहिए। इससे काउंटर टॉप्स अच्छी तरह से साफ़ हो जाएंगे और जब काउंटर टॉप साफ़ होंगे तो सारा किचन ही नीट एंड क्लीन दिखाई देगा। और काउंटर टॉप साफ़ करने के बाद स्टोव को भी अच्छे से साफ़ कर लेना चाहिए, क्योंकि खाना पकाने के दौरान अक्सर ऑयल की छींटें और सालन के दाग स्टोव पे लग जाते हैं, तो इसे अच्छे से नीट कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर काउंटर टॉप और स्टोव गंदे होंगे तो इन पे कीड़े और कॉकरोच ज़रूर आएंगे, तो इन्हें देख के बहुत ज़्यादा कोफ्त होती है और जरासीम भी फैलने का खदशा रहता है। तो खाना पकाने के बाद काउंटर टॉप और स्टोव को अच्छे से नीट कर लेना चाहिए और स्टोव को साफ़ करते हुए इसकी बैक प्लेस को ज़रूर साफ़ करना चाहिए, क्योंकि खाना पकाने के दौरान ऑयल की छींटें डायरेक्ट ही यहाँ पे पड़ती हैं तो ये हिस्सा ज़्यादा ही गंदा हो जाता है, इसलिए हर दफ़ा खाना पकाने के बाद इस हिस्से को ज़रूर साफ़ करना चाहिए। किचन सिंक में बर्तन ज़्यादा देर तक गंदे नहीं छोड़ने चाहिए, इससे किचन से खाने की चीज़ों की स्मेल आएगी, जिससे आप मेंटली अपसेट रहेंगे और ये हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। बर्तन धोने के बाद किचन सिंक को अच्छी तरह साबुन लगा के साफ़ कर लेना चाहिए और इस पर कोई भी दाग धब्बा नज़र ना आए, इससे वो चमकदार दिखाई देगी। गंदी सिंक होगी तो इसमें बैक्टीरिया बहुत ही जल्दी ग्रो करेंगे और वो हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते। तो किचन सिंक को अच्छी तरह वॉश कर लेना हेल्थ के लिए भी अच्छा है और ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। किचन टॉवल और रोटियों के जो रुमाल होते हैं इन्हें ड्राई और क्लीन रखना चाहिए और इन्हें डेली बेसिस पे वॉश करना चाहिए और वॉश करने के बाद इन्हें धूप में या हवा में ज़रूर सुखा लेना चाहिए, इससे इनमें स्मेल नहीं आएगी और ये देखने में भी अच्छे लगेंगे। सब्जियां बनाते वक्त सब्जियों के छिलके एक बर्तन में डालें और इसके लिए अलग से कोई प्लेट या बर्तन रख लें। काउंटर टॉप पे सब्जियों के छिलके हरगिज़ ना रखें, क्योंकि इससे काउंटर टॉप गंदे भी हो जाते हैं और ये देखने में भी अच्छा नहीं लगता। और ऐसे ही सब्जियों के छिलके रखने के बाद अगर काउंटर टॉप्स गंदे रह जाएं तो इससे जरासीम भी फैलते हैं और कीड़े और कॉकरोच भी आ जाते हैं। समटाइम्स ऐसा होता है कि हम कोई चिकनाई वाला काम कर रहे होते हैं और हम उन्हीं हाथों से कैबिनेट्स को खोल देते हैं। तो किचन कैबिनेट्स पे जब भी कभी गंदे या चिकनाई वाले हाथ लगें तो इन्हें फ़ौरन से साफ़ कर लेना चाहिए, नहीं तो वहाँ पे चिकनाई जम जाएगी और इन्हें साफ़ करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और गंदे कैबिनेट्स देखने में बहुत ही बुरे लगते हैं। इसलिए अगर हम इन्हें साथ साथ ही साफ़ करते जाएंगे तो इन पे जो चिकनाई के दाग धब्बे होंगे तो वो फ़ौरन से उतर जाएंगे।
और उस वक्त उन्हें साफ़ करना आसान होता है, बजाय इसके कि हम इसे बाद में साफ़ करें तो इन्हें बाद में साफ़ करने के लिए एफ़र्ट्स भी ज़्यादा लगती हैं और साफ़ करना भी मुश्किल होता है। और गंदे कैबिनेट्स देख के टेंशन और ज़हनी कोफ्त होती है, जो कि हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती। तेल और घी के कंटेनर्स को डेली बाहर से साफ़ करना चाहिए ताकि वो चिकने ना हो, नहीं तो चिकनाई को हटाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और फिर चिकने बर्तन अक्सर पकड़ते हुए हाथों से स्लिप हो जाते हैं, जिससे किचन में ऑयल के बिखरने का खदशा रहता है। इसलिए उन्हें डेली बेसिस पे ही साफ़ करते रहना चाहिए। जब भी उन्हें इस्तेमाल करें तो उन्हें साफ़ करके दोबारा वापस उनकी जगह पे रखें। और जब ऑयल वाले कंटेनर्स खाली हो जाएं तो लिक्विड सोप लगा के इन्हें अच्छी तरह से वॉश कर लेना चाहिए। और वॉश करने के बाद इनमें गर्म पानी ज़रूर डालना चाहिए, इससे इन पे जो भी चिकनाई लगी होगी वो उतर जाएगी। और गर्म पानी से वॉश करने के बाद इन्हें अच्छी तरह से खुश्क कर लेना चाहिए। इन्हें खुश्क करने के लिए धूप में रखें या फिर किसी कपड़े से अच्छी तरह से खुश्क कर लें और खुश्क करने के बाद ही इनमें दोबारा घी या ऑयल डालें। जब भी कोई कंटेनर खाली हो तो पहले इसे अच्छी तरह से धो लें और फिर इसे सुखा लें और सुखाने के बाद ही इसमें कोई चीज़ डालें। कंटेनर को वॉश करने के लिए कभी भी डीप क्लीनिंग का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। जैसे ही कंटेनर्स खाली हों तो इन्हें अच्छे से साफ़ करके इनको अपने यूज़ में लाना चाहिए। धुले हुए बर्तनों को सूखने के बाद इनकी प्रॉपर जगह पे रखें और इनके सूखने के बाद ही इनको कैबिनेट्स या ड्रॉज़ में रखें। गीले बर्तनों को कभी भी कैबिनेट्स में ना रखें, वरना कैबिनेट्स में से सिलन की स्मेल आने लगती है और कैबिनेट्स ख़राब होने लगते हैं। इसलिए बर्तनों को कैबिनेट्स में रखने से पहले अच्छी तरह से खुश्क कर लेना चाहिए। अगर वो गीले हों तो इन्हें किसी साफ़ कपड़े से अच्छी तरह से खुश्क कर लें, वरना इनके खुश्क होने का इंतज़ार करना चाहिए और जब ये खुश्क हो जाएं तो फिर ही इन्हें कैबिनेट्स में रखना चाहिए। और जब खुश्क बर्तनों को अरेंज कर लें तो बर्तनों वाली जगह को अच्छी तरह से खुश्क करना चाहिए, क्योंकि मुसलसल पानी गिरने की वजह से वहाँ पे नमी सी आ जाती है और वो जगह काली होने लगती है। इसलिए उस जगह को अच्छी तरह से खुश्क कर लेना चाहिए और बर्तनों वाली टोकरी को भी साइड पे करके अच्छी तरह से उसके नीचे से पानी खुश्क करना चाहिए, क्योंकि यही वो जगह होती है जहाँ पे सबसे ज़्यादा पानी इकट्ठा हो जाता है और खड़े पानी में स्मेल पैदा होती है। बर्तनों को उनकी प्रॉपर जगह पे रखने के बाद बर्तनों वाली टोकरी को अच्छे से साफ़ करना चाहिए और साफ़ करने के बाद इनको धूप में ज़रूर सुखाना चाहिए, नहीं तो गीली रह रह के बर्तनों वाली टोकरी लेसदार हो जाएगी और उसमें से स्मेल आने लगेगी और स्मेल की वजह से ज़हनी कोफ्त होती है। काउंटर टॉप्स को क्लटर फ्री रखने के लिए चीज़ों को होल्डर्स में रखें। नाइफ़ के लिए नाइफ़ होल्डर्स, कप्स के लिए कप्स होल्डर्स और ग्लास के लिए ग्लास होल्डर्स इस्तेमाल करने चाहिए ताकि जगह भी बच सके और चीज़ें भी प्रॉपर मैनेज रहें, क्योंकि चीज़ें अगर होल्डर्स में रहेंगी तो काउंटर टॉप पे काफ़ी स्पेस फ्री हो जाएगी और काउंटर टॉप्स तो स्पेशियस ही अच्छे लगते हैं। और इस तरह चीज़ें अगर होल्डर्स में रखी जाएंगी तो जगह की बचत तो होगी, साथ में किचन भी देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा।
जब भी आप रोटियां बनाएं तो चकला और बेलन इस्तेमाल के बाद वॉश करके रखें ताकि इन पे आटा ना लगा रह जाए। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आटा स्टिकी होता है तो जिसकी वजह से वो चकले और बेलन पे लगा रह जाता है और इसकी वजह से फिर कीड़े आते हैं और देखने में भी चकला और बेलन बहुत ही बुरा लगता है और जरासीम का खदशा भी रहता है। इसलिए इस्तेमाल के बाद चकला और बेलन को अच्छी तरह से वॉश कर लेना चाहिए और वॉश करने के बाद इनको धूप में रख के सुखा लेना चाहिए ताकि ये अच्छी तरह से सूख भी जाएं और इनमें से स्मेल भी ना आए। किचन डेली क्लीनिंग में स्विच बोर्ड को भी अच्छी तरह से साफ़ करना चाहिए और इन्हें साफ़ करने के लिए खुश्क कपड़ा इस्तेमाल करना चाहिए। खुश्क कपड़े से अच्छी तरह से रगड़ के स्विच बोर्ड को साफ़ कर लें ताकि इन पे जो भी चिकने हाथ या दाग धब्बे लगे होंगे तो वो साथ साथ ही साफ़ होते जाएंगे, वरना स्विच बोर्ड और इसके आसपास की जगह काली हो जाती है जो देखने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तो इसके लिए डेली रूटीन में स्विच बोर्ड को भी ऐड रखना चाहिए। तो अगर आप इन ट्वेल्व टिप्स को माइंड में रख के किचन को डेली बेसिस पे साफ़ किया करेंगे तो आपका किचन नीट एंड क्लीन दिखाई देगा और इसको साफ़ करने के लिए आपको ज़्यादा एफर्ट्स भी नहीं लगानी पड़ेंगी, क्योंकि जो चीज़ें डेली बेसिस पे अच्छी तरह से साफ़ होती रहें तो उनको साफ़ करने में ज़्यादा मुशक्क़त नहीं लगती और एक दफ़ा साफ़ करने से ही वो चीज़ें अच्छी तरह से नीट हो जाती हैं और ऐसा नीट किचन देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ with the new video. Bye bye and take care.